हेलो बच्चों, welcome back to ED Academy. मेरा नाम है राहुल पटेल। जैसा कि आप लोगों को पता है, हम लोग यहाँ पे क्लास टेंथ फिजिक्स का लाइट चैप्टर को कवर कर रहे हैं, टॉपिक वाइज वीडियोज ला रहे हैं, तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। हाँ, इसके पहले हम लोगों ने क्या-क्या कवर कर लिया है, जितने भी कन्वेक्स मिरर, concave मिरर के रे डायग्राम वगैरह, इमेज फॉर्मेशन वगैरह, ये सब पढ़ लिया। इसके बाद हम लोगों ने सबसे इंपॉर्टेंट जो पढ़ा जस्ट पिछले क्लास में, वो है साइन कन्वेंशन। ठीक है बच्चों, तो जिन बच्चों ने साइन कन्वेंशन नहीं देखा है वो देख ले। ठीक है, आज हम लोग पढ़ने वाले हैं mirror Formula, ताकि फिर आगे हम लोग न्यूमेरिकल जो करेंगे उसमें आपको हेल्प करेगा। ठीक है बच्चों, तो I hope आप साइन कन्वेंशन वाला वीडियो देख के फिर इसको कैरी करोगे। ठीक है, फॉरवर्ड। तो आज आपका है mirror Formula. Mirror Formula क्या होता है बच्चों? बेसिकली जो हम लोग वहां पे देख रहे थे कि ऑब्जेक्ट को अलग-अलग डिस्टेंस पे रख रहे थे, तो ऑब्जेक्ट डिस्टेंस u है ना, इमेज डिस्टेंस v और फोकल लेंथ f, इन तीनों में एक रिलेशन होता है। ठीक है बच्चों, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, mirror Formula. तो चलो एक डायग्राम के हेल्प से समझ लेते हैं कि ये आपका क्या है, concave मिरर है, ये इसका पोल, ये इसका फोकस, ये इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर। ठीक है बच्चों, मैं मान लेता हूं कि यहाँ पे आपका ऑब्जेक्ट है O, इसका इमेज जो बनेगा between C and F I। ठीक है, तो हम लोग पोल से ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस u, पोल से इमेज तक का डिस्टेंस v। हम लोग ने साइन कन्वेंशन में पढ़ा कि सभी डिस्टेंस को कहां पे से मेजर करना होता है, pole of the mirror. Okay बच्चों, ठीक है, पोल से फोकस तक का डिस्टेंस फोकल लेंथ। ठीक है, तो U V F में एक सिंपल सा रिलेशन होता है, one by F equal one by V plus one by U। ठीक है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, mirror Formula. ठीक है बच्चों, आपको इसको सोचना नहीं है कि ये कहां से आ गया, बेसिकली इसका डेरिवेशन है। जब आप ट्वेल्थ में जाओगे तो इसका डेरिवेशन पढ़ोगे। ठीक है, आपको तो यहाँ पे बस इस फॉर्मूले का यूज करना है, है ना। तो अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद हमारा है एक और फॉर्मूला जो F मींस फोकल लेंथ और रेडियस ऑफ कर्वेचर को रिलेट करता है। ठीक है, तो फिर से देख लेते हैं, यहाँ पे एक मिरर है आपका, ये पोल, ये फोकस और ये सेंटर। तो पोल से लेके सेंटर तक का जो डिस्टेंस होता है उसी को तो हम लोग क्या बोलते हैं, रेडियस ऑफ कर्वेचर ना। मींस जो मिरर है, हम लोगों ने इसके जब टर्मिनोलॉजी पढ़ रहे होंगे उस टाइम पे हम लोगों ने देखा था उसका, ठीक है, कि कौन कौन से रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या होता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर क्या होता है। तो I hope आप देख के आ रहे हो। ठीक है, तो पोल से लेकर सेंटर तक का डिस्टेंस, रेडियस ऑफ कर्वेचर, आप इसको कैपिटल आर या स्मॉल are दोनों से रिप्रेजेंट कर सकते हो। ठीक है, इसके बाद पोल से लेके एफ तक का डिस्टेंस, फोकस तक का, वो क्या होता है, फोकल लेंथ। अभी हम लोग देखें, ठीक है। तो इन दोनों में जो रिलेशन होता है, मैंने बताया कि जो फोकस है वो सेंटर और पोल के बीच में लाई करता है, ठीक है। तो आप यहाँ से लिख सकते हो कि F equal focal length equal radius of curvature divided by two, means radius of curvature के आधे पे होता है, ठीक है। जैसे हम एक एग्जांपल के लिए बोले कि मान लेते हैं कि जो है मेरे पास एक कनकेव मिरर है जिसका रेडियस ऑफ कर्वेचर कितना है, रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है 40 सेंटीमीटर है, ठीक है। तो फाइंड इट्स फोकल लेंथ, तो इसका फोकल लेंथ आप बताइए, ठीक है। इसका इस तरीके का बच्चों ऑब्जेक्टिव में कई बार क्वेश्चन आए हुए हैं, ठीक है। तो क्या होगा, आप सिंपल ये रिलेशन यूज कर लो, एफ इक्वल हमको क्या पता है, एफ इक्वल आर अपॉन में टू, कितना है 40 divided by two, that is 20 centimetre. अब ये 20 सेंटीमीटर तो आ गया, ठीक है। अगर आपका ऑप्शन में 20 सेंटीमीटर है तब तो आप वो टिक कर दोगे, लेकिन वहीं पे कई बार क्या करता है वो साइन कन्वेंशन का यूज कर लेता है। मतलब कि साइन कन्वेंशन जैसे जिसने नहीं देखा वो पहले देख ले, ठीक है, मैं बता दे रहा हूँ। वहां पे हम लोग क्या देखे थे कि अपने आप को कहाँ पे मान लेना है, पोल पे खड़े कर ले हो जाना है अपने आप को, और फिर इसके बाद देखो जो डिस्टेंस लेफ्ट में रहेगा पोल से रहेगा उसको हम लोग नेगेटिव, और जो डिस्टेंस पोल के क्या होगा राइट में होगा उसको पॉजिटिव। तो आप देखो ना, जब आप फोकल लेंथ मेजर करने आओगे, ठीक है, पोल से किधर आना पड़ेगा आपको, लेफ्ट में आना पड़ेगा ना, मीन्स लेफ्ट में है, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, या फिर मैंने आपको एक्स वाई कोऑर्डिनेट सिस्टम वाला बताया था, इधर पॉजिटिव इधर negative, up side positive down side negative, ठीक है। तो आप देखो ये क्या है, नेगेटिव साइड है ना फोकल लेंथ, तो क्या हो जाएगा ये, तो हम जो आंसर लिखेंगे वो मीन्स विद साइन कन्वेंशन लिखे तो माइनस का 20 सेंटीमीटर हमको लिखना पड़ेगा, ठीक है। मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछ रहा हूं कि जिसका आपको भी साइन कन्वेंशन यूज करके आंसर देना है कमेंट बॉक्स में कि let us we have a concave mirror which have focal length 15 centimetre, then what will be its radius of curvature. Okay बच्चों, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करो, ठीक है। इसके बाद हमारा क्या है, इसके बाद हमको है पढ़ना power of mirror. Power of mirror क्या होता है, तो किसी भी चीज का पावर मींस लेंस हो चाहे मिरर हो, उसको हम लोग कैसे डिफाइन करते हैं, द एबिलिटी ऑफ मिरर और lens to converge और डाइवर्ज द रे, ठीक है। जो मिरर है या लेंस के लिए अभी हम पढ़ेंगे तो लेंस बोलेंगे, अभी हम मिरर है तो मिरर के लिए बोलेंगे कि जो मिरर है वो कितना जो है रे को मोड़ सकता है या मींस कन्वर्ज कर सकता है या डाइवर्ज कर सकता है, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ। और ये होता क्या है, it is the inverse of focus, focal length, ठीक है। जो आपका पावर होता है वो फोकल लेंथ का क्या होता है, इनवर्स होता है। तो यहाँ आप पावर को पी से रिप्रेजेंट कर रहे हो, ठीक है, पावर को पी से रिप्रेजेंट कर रहे हो, वो आपका आर कितना रहा है, फोकल लेंथ। हाँ, फोकल लेंथ अगर मीटर में रहेगा, ठीक है, तो जो हमारा यूनिट आएगा पावर का वो क्या आएगा, डायोप्टर, ठीक है। यहाँ पे आपका डायोप्टर कैपिटल डी से हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। या आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि अगर पावर है तो ये focal length one upon metre रहेगा, आप इसको ऊपर ले जाओगे तो आप ऐसे लिख सकते हो मीटर इनवर्स, और मीटर इनवर्स को ही हम लोग क्या बोलते हैं, डायोप्टर डी, ठीक है। अगर ये सेंटीमीटर में रहेगा तब आपको डी नहीं बोलना है, ठीक है बच्चों। तो इसका मतलब अगर आपको सेंटीमीटर में दिया रहेगा क्वेश्चन में फोकल लेंथ, तो आपको पहले क्या करना पड़ेगा, पावर उसको फोकल लेंथ को मीटर में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फिर आपको क्या करना पड़ेगा, डायोप्टर में आंसर लिखना पड़ेगा। तो या फिर आप उसके लिए डायरेक्ट फॉर्मूला भी याद रख सकते हो, जैसे मुझे मीटर से सेंटीमीटर में जाना है, ठीक है, बड़े यूनिट से छोटे यूनिट में जाना है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, डिवाइड करना पड़ेगा। तो मैं यहीं पे क्या करूं, हंड्रेड से डिवाइड कर दूं और वो कहाँ चला जाएगा, ऊपर। तो जो आपको फार्मूला आता है माइनस वन अपॉन एफ, ठीक है, ये मीटर आपको सपोज करो सेंटीमीटर में दिया है, आप क्या कर दो, हंड्रेड से डिवाइड कर दिए इसको सेंटीमीटर को, तो ये क्या हो गया, मीटर में बदल गया। तो ये हंड्रेड अब कहाँ चला जाएगा, ऊपर। तो ये आ गया हंड्रेड डिवाइडेड बाई एफ। अब आप एफ सेंटीमीटर में भी रख सकते हो, मतलब ये वाला formula hundred divided by F in centimetre, तब आप जो पावर का जो यूनिट है वो डायोप्टर लिख सकते हो, ठीक है। ओके बच्चों, आई होप आपको पावर क्लियर होगा, ठीक है। बाकी अगर वीडियो आपको पसंद आया तो जरूर से लाइक करें इसको और चैनल को सब्सक्राइब करें। बाकी इससे रिलेटेड अगर आपको कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में आप पूछ सकते हो। नेक्स्ट हम लोग पढ़ने वाले हैं मैग्निफिकेशन, ठीक है बच्चों। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। Thank you.